Bakery style बनने वाली चॉकलेट पेस्ट्री की रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। परफेक्ट Bakery स्टाइल जैसी पेस्ट्रीज़ आप घर में आसानी से बना सकते हैं। ये पेस्ट्रीज़ बहुत ही ज़्यादा आसानी से घर में बनकर तैयार हो जाती है। तो इस रेसिपी को आप एंड तक ज़रूर देखें ताकि परफेक्ट तरीके से ये आपको घर में बनाना आ जाए। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको एक बाउल लेना होगा, इसके ऊपर आप छन्नी रख दें। एक कप जितना मैदा डाल दें, यानी कि all purpose flour. Half cup जितना इसमें आपको cocoa powder ऐड करना होगा और एक टेबल स्पून इसमें मिल्क पाउडर ऐड कर दें और इन तीनों चीज़ों को छन्नी की मदद से छानना होगा। मैं इसमें baking powder का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ क्योंकि इससे जो पेस्ट्रीज़ की पफ होती है वो स्पंजी बनकर तैयार होगी। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आप एक साइड पे रख दें और स्क्वायर शेप का एक मोल्ड लें। इसे आप ऑयल के साथ ग्रीस कर कर बटर पेपर लगाकर एक साइड पे रख दें। इसको आपको रेडी कर कर रखना होगा एक साइड पर। अब आपको एक दूसरा बाउल लेना होगा, इसमें आप तीन अदद अंडे डाल दें। अंडे जो हैं वो आपको रूम टेम्परेचर पर लेने होंगे। सबसे पहले अंडों को आपको बीट करना होगा पाँच मिनट के लिए। अगर आपके पास बीटर नहीं है तो आप इसकी मदद से भी इसे बीट कर सकते हैं। जब इस तरह अंडे फ्लफ़ी हो जाएं तब इसमें आपको एक कप जितनी शुगर ऐड करनी होगी, लेकिन शुगर आप इसमें थोड़ी थोड़ी कर कर ऐड करें। इससे जो आपका स्पंज है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार होगा। तीन स्टेप में मैं इसमें शुगर ऐड कर रही हूँ। थोड़ी थोड़ी ऐड करने के बाद साथ ही बीटर भी चलता रहा है। जब भी आप पेस्ट्रीज बनाएं तो स्पंज इसी तरह बनाएं जिस तरह मैं बना रही हूँ। तीन स्टेप में मैंने इसमें शुगर ऐड कर दी है। बीटर को मैंने बंद कर दिया है। अब इसमें half teaspoon vanilla essence add करना होगा और इसे फिर से बीट करें। वनीला एसेंस की वजह से अच्छी तरीके से ये बीट होता है और इसमें स्मेल भी ख़त्म हो जाती है। अब इसमें आपको हाफ कप जितना ऑयल ऐड करना होगा, लेकिन जब भी आप इसमें ऑयल ऐड करें तो इसी तरह ऑयल ऐड करें जिस तरह मैं कर रही हूँ। साथ ही बीटर भी चलता रहे, इससे इसका स्पंज जो है वो फ्लफ़ी बनकर तैयार होगा। पाँच से दस मिनट के लिए मैंने इसे बीट कर दिया है। इस तरह का मिक्सचर बनकर तैयार हो चुका है। अब जो मैंने ड्राई Ingredients रखे थे ये आप स्टेप बाय स्टेप इसमें ऐड करें। सबसे पहले थोड़ा इसमें पाउडर वाला मिक्सचर ऐड करने के बाद विस्क की मदद से इसे मिक्स करें बिल्कुल हल्के हाथों से, क्योंकि इसमें जो स्पंज है वो बिल्कुल इसी तरह रहना चाहिए। इसी से Bakery स्टाइल जैसी आपकी पेस्ट्रीज बनकर तैयार होगी। अब इसको हल्के हाथों से मिक्स करना होगा। जिस तरह मैं मिक्स कर रही हूँ बिल्कुल इसी तरह आप भी मिक्स करिएगा। इससे ये होगा कि जब इसका स्पंज जो है वो बेक हो जाएगा तब वो सॉफ्ट रहेगा और वो फ्लफ़ी भी रहेगा। अगर आप चाहें तो हल्के हाथ से भी इसे मिक्स कर सकते हैं। विस्क की मदद से भी ये बहुत ही ज़्यादा आसानी से मिक्स हो जाता है। तीन स्टेप में मैंने इसमें ड्राई Ingredients ऐड कर दिए हैं, साथ ही मैं इसे मिक्स भी करती जा रही हूँ। वीडियो को थोड़ा सा मैंने फास्ट किया है, लेकिन आप इसे बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स करें क्योंकि बेकरी जैसी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अब ये अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है, आप देख सकते हैं। अभी तक ये मिक्सचर फ्लफ़ी है क्योंकि मैंने इसे बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स किया है। अब स्पंज को अच्छी तरीके से इस तरह मिक्स करना होगा।
ये बिल्कुल रेडी हो चुका है बेक करने के लिए। ओवन को मैंने 10 मिनट पहले प्री हीट के लिए। अब सारे मिक्सचर को मोल्ड में ऐड करना होगा। अच्छी तरीके से सारा मिक्सचर ऐड करने के बाद एक से दो मरतबा इसे आप टैप करें और 25 मिनट्स के लिए इसे बेक करें 120 के टेम्परेचर पर। जब तक स्पंज बेक हो रहा है मैं इसकी क्रीम बना लेती हूँ। तो सबसे पहले आपको दो कप जितनी whipped cream लेनी होगी। इसे आप बीट करें। पाँच मिनट तक लगातार जब आप इसे बीट करेंगे तब ये अच्छी तरीके से फ्लफ़ी होना स्टार्ट हो जाएगी। अब इसमें तीन table spoon icing sugar add कर दें। नॉर्मल जो शुगर का पाउडर होता है वो इसमें मैंने ऐड कर दिया है और इसे बीट कर रही हूँ। अच्छी तरीके से जब ये फ्लफ़ी हो जाए तब आप इसे फ्रिज में रख दें। जब भी आप क्रीम को बीट करें तो क्रीम जब लिक्विड फॉर्म में हो तब आप इसे बीट करें। अच्छी तरीके से बीट हो जाती है। अब इसका सिरप बनाना होगा तो सबसे पहले हाफ कप जितना मैंने पानी लिया है, इसमें दो टेबल स्पून शुगर का पाउडर इसको आप मिक्स कर कर एक साइड पे रख दें। ये जो है वो पेस्ट्रीज़ को बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनाता है। अब मैंने दो नोज़ल लिए हैं। सबसे पहले आपको एक ग्लास रखना होगा। पाइपिंग बैग में नोज़ल ऐड करने के बाद इसमें आप वाइट जो क्रीम मैंने ऐड की है वो इसमें रख दें। ये नोज़ल जो है वो आपको अच्छी तरीके से सेट कर कर एक साइड पे रखने होंगे, क्योंकि जब आप पेस्ट्रीज़ को सेट करेंगे तो तमाम चीज़ें रेडी होनी चाहिए। थोड़ी सी वाइट मैंने क्रीम ली है जिसको मैंने इस तरह के नोज़ल में फ़िट कर दिया है। और जो दूसरी क्रीम है उसमें मैं दो टेबल स्पून जितना cocoa powder ऐड कर दूँगी और इसे दो सेकंड के लिए फिर से बीट करूँगी। इससे जो है वो चॉकलेट पेस्ट्री के लिए मज़ेदार क्रीम बनकर तैयार हो जाएगी। इसे अब मैं अच्छी तरीके से पाइपिंग बैग में डाल दूँगी और इसे एक साइड पे रख दूँगी। केक जो है वो अच्छी तरीके से बेक हो चुका है। इसे आप ठंडा कर दें और आप इस तरह से चेक कर सकते हैं। अगर स्टिक क्लियर आ रही है तो परफेक्ट तरीके से ये बेक हो चुका है। इसे आप डीमोल्ड कर दें। केक जब परफेक्ट तरीके से ठंडा हो जाए तब आप इसे कट करें। मैं इसे दो हिस्सों में कट कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो तीन हिस्सों में भी इसे कट कर सकते हैं। सबसे पहले ऊपर वाली स्पंज को उठाकर आप एक साइड पे रख दें। ये मैंने बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनाई है तो इसे आप हल्के हाथों से उठाएं। सबसे पहले इसके ऊपर आपको शुगर वाला सिरप डालना होगा और इसके ऊपर आप क्रीम लगा दें। अगर आपके पास इस तरह का नोज़ल नहीं है तो सिंपल आप पाइपिंग बैग में क्रीम डालकर भी इसे अच्छी तरीके से लगा सकते हैं। अब जो केक के लिए चेरीज़ आती हैं तो उसको मैंने हल्का सा कट कर दिया है, ये मैं इसमें डाल दूँगी और इसके ऊपर दूसरी लेयर रख दूँगी। आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट और मज़ेदार स्पंज बनी है, क्योंकि बिल्कुल अच्छी तरीके से मैंने इसे बीट किया था। इसके ऊपर आपको शुगर वाला सिरप लगाना होगा और इसके ऊपर आप क्रीम लगा दें। चॉकलेट से भरी हुई मज़ेदार पेस्ट्रीज बनकर तैयार हो जाएंगी। बिल्कुल बेकरी से परफेक्ट रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अब आप एक छुरी लें और छुरी की मदद से क्रीम को अच्छी तरीके से सेट कर दें, क्योंकि इसका फाइनल लुक अच्छा आना चाहिए।
अच्छी तरीके से आपको इसके ऊपर क्रीम अप्लाई करनी होगी। अगर आप सर्दियों के मौसम में इसे बना रहे हैं तो परफेक्ट तरीके से ये बनेगा, लेकिन गर्मियों के मौसम में आपको इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रखना होगा। चारों साइड को आपको कट करना होगा छुरी की मदद से। जिस तरह मैं कट कर रही हूँ इसी तरह आप इसे कट कर सकते हैं। इससे ये होगा कि पेस्ट्री की जो शेप है बहुत ही ज़्यादा अच्छी आएगी। अब मैं इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रखूँगी। दो मैंने चॉकलेट लिए हैं, इसको आप अच्छी तरीके से छुरी की मदद से कट कर दें। पेस्ट्रीज़ के ऊपर ये चॉकलेट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन अगर आपके पास कंपाउंड चॉकलेट है तो वो भी आप इसके ऊपर लगा सकते हैं। इसको अच्छी तरीके से छुरी की मदद से आप कट कर दें और एक साइड पे रख दें। दस मिनट के बाद मैंने फ्रिज से इसे बाहर निकाल दिया है। अब इसे आप तीन हिस्सों में कट करें। सबसे पहले इस तरह कट करें। बड़ी मैं छुरी इस्तेमाल कर रही हूँ जो कि बेकिंग में इस्तेमाल की जाती है। अब इसे मैं कट कर रही हूँ। परफेक्ट तरीके से आपकी छः पेस्ट्रीज़ बनकर तैयार हो जाएंगी। आप देख सकते हैं कितने परफेक्ट और आसान से ये घर में बन रही हैं। घर में बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीके से चॉकलेट पेस्ट्रीज़ आप बना सकते हैं। अब तीन पेस्ट्रीज़ के ऊपर मैं चॉकलेट लगा दूंगी और इसके ऊपर मैं एक फ्लावर बना रही हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है पेस्ट्रीज़ के ऊपर। अगर आपको चॉकलेट पेस्ट्रीज़ बनाने की रेसिपी पसंद आ रही है तो मेरे पेज को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर दें। इसके ऊपर आपको चेरी लगानी होगी जो कि मार्केट में आसानी से मिल जाती है। घर में बहुत ही ज़्यादा आसानी से अब आप बर्थडे केक पेस्ट्रीज़ बना सकते हैं, क्योंकि आगे भी मैं आपके साथ इस तरह की परफेक्ट रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। जब भी आप ये पेस्ट्रीज़ बनाएं तो आधे घंटे के लिए इन्हें फ्रिज में रखकर फिर सर्व करें, क्योंकि फ्रिज में रखने से और ज़्यादा मज़ेदार ये पेस्ट्रीज़ बनकर तैयार हो जाती है। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट और मज़ेदार इसका स्पंज बना है। अगर आपको बेकरी स्टाइल बनने वाली पेस्ट्रीज़ पसंद आई हैं तो मेरे पेज को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा।